दोस्तों आज हम property खरीदने निकलते हैं तो हमारे सामने प्रॉपर्टीज़ के काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं, जिसमें से एक परफेक्ट property का मिलना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। एक परफेक्ट property होना सिर्फ एक अच्छे इंटीरियर वाला घर नहीं, बल्कि एक अच्छी property वो होती है जिससे हमारे फैमिली के हर एक मेंबर की रिक्वायरमेंट फुलफिल हो। तो दोस्तों इसी बेस पे निशा आज आपके लिए लेकर आई एक ऐसी लग्जरी property जो कि आपके हर एक मेंबर की कर देगी रिक्वायरमेंट को फुलफिल। तो दोस्तों आज हम बात कर लेते हैं, आज हम आए कहाँ पर हैं। आज हम फिर से आए हैं कालवा रोड पे। मेन कालवा रोड से मात्र तीन सौ मीटर के डिस्टेंस पे आपका ये house लोकेटेड है। नियर बाय कनेक्टिविटी इसकी बात करेंगे तो करधनी पुलिस स्टेशन से मात्र सौ से दो सौ मीटर के डिस्टेंस पे आपका ये एक सौ सत्रह गज में बना मकान लोकेटेड है। आइए इसी के साथ देख लेते हैं इसका एलिवेशन लुक। तो देख पा रहे हैं दोस्तों, खूबसूरत सा एलिवेशन आज के house का रहने वाला है। टेक्सचर वर्क किया गया है, ब्यूटीफुल सी थीम रहने वाली है एंड लाइटिंग का भी बहुत ही अच्छा प्यारा लुक इसमें रहने वाला है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में प्रोफाइल लाइट्स का इसमें यूज़ किया गया है। इसी के साथ में बर्म एरिया भी आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ आपको मिल रहा है। ईजीली आप अपनी कार अंदर पार्क कर पाएंगे। साइड में भी अच्छा स्पेस रखा गया है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। डोर की बात करेंगे तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ हैवी डोर आपको यहाँ पर मिल जाते हैं दोस्तों। पार्किंग एरिया भी आपको बहुत ही ज़्यादा मिल रहा है। यहाँ पर इजीली आप चाहे तो अपनी बड़ी से बड़ी फोर व्हीलर कार पार्क कर सकते हैं, अपनी दो छोटी फोर व्हीलर कार पार्क कर सकते हैं या फिर अपना टू व्हीलर भी पार्क कर सकते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं टेक्सचर वर्क रहने वाला है दोस्तों। डुअल एंट्री आपको मिल जाती है। ये जो आप एंट्री देख पा रहे हैं यहाँ से आप डायरेक्ट जाएंगे अपने गेस्ट रूम में। अभी हम चलने वाले हैं Living एरिया में। प्रॉपर डायमेंशन की बात करेंगे साढ़े सोलह बाय चौंसठ के डायमेंशन के साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया था एक सौ सत्रह गज में आपका ये डुप्लेक्स house रहने वाला है। आ जाइए, स्टेयर्स आप देख पा रहे हैं बाहर से मिल रही है जो कि आपको ले जाएगी फर्स्ट फ्लोर पे, लेकिन अभी हम सबसे पहले करेंगे ग्राउंड फ्लोर का टूर। सबसे पहले आ जाता है आपका Living एरिया और ये देखिए बहुत ही अच्छा स्पेस आपको मिल रहा है, क्योंकि घर जब हम खरीदते हैं तो स्पेस से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है हमें, लेकिन इस घर के साथ आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए खूबसूरत सी वॉल के साथ आपको यहाँ पर बहुत ही प्यारी डिज़ाइन मिल रही है, बहुत ही प्यारा वॉलपेपर इसमें यूज़ किया गया है दोस्तों। सीलिंग देख लीजिए, बहुत ही अच्छी कॉप लाइट्स के साथ में, बहुत ही अच्छी वॉलपेपर के साथ में मेंटेन की गई है। किचन की एंट्री भी देख पा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रहने वाली है। लाइटिंग का इसमें यूज़ किया गया है। किचन में जैसे ही हम आते हैं, आ गई है ना आपको भी लग्जरी वाली फीलिंग। ये देखिए बहुत ही सारे कैबिनेट्स आपको मिल रहे हैं, ड्रॉर भी आपको स्लाइड मिल रहे हैं, प्रॉपर वेंटिलेशन रहेगा और आपके फ्रीज के लिए भी स्पेस रखा गया है, जैसे कि आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि यार हम अपना फ्रीज कहाँ प्लेस करें।
ये देखिए यहाँ पर आ जाता है आपका कॉमन वॉशरूम, ये भी बहुत ही अच्छे स्पेस के साथ आपको मिल जाता है। इस तरफ फर्स्ट बेडरूम आ जाता है, आइए देख ही लेते हैं इसी के साथ। ये देखिए ये है आपका फर्स्ट बेडरूम, वॉलपेपर बहुत ही प्यारा यूज किया गया है। यहाँ पर वार्डरोब दी गई है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। यहाँ पर बैकयार्ड रखा गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्पेशियस बैकयार्ड ये रहने वाला है। अब हम चलते हैं आपके सेकंड बेडरूम की तरफ, तो आ जाइए। तो आ जाइए दोस्तों, चलते हैं अपने सेकंड बेडरूम की तरफ। सेकंड बेडरूम की तरफ चलते चलते मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि यहाँ पर वॉश बेसिन एरिया आपको दिया गया है। इसी के जिस पास में आपके एल ई डी पैनल को मेंटेन किया गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ, बहुत ही अच्छे कंस्ट्रक्शन के साथ आपका ये house आपको मिल जाता है। ये देखिए बहुत ही प्यारा वॉलपेपर लगवाया गया है यहाँ पर, मुझे तो वाकई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा। I hope आपको भी अच्छा लगा होगा दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर विंडो रहने वाली है, प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहेगा। चलते चलते ऊपर की तरफ भी देख लीजिए, सीलिंग कंप्लीट आपको मिल जाती है। तो इसी के साथ दोस्तों ये भी बताना चाहूँगी कि आपके इस बेडरूम में अटैच वॉशरूम भी रहने वाला है। बहुत ही अच्छा स्पेस मिल रहा है, वेंटिलेशन के लिए स्पेस रखा गया है, विंडो आपको मिल जाती है। तो अभी हम फाइनली कर चुके हैं आपके ग्राउंड फ्लोर का टूर। अब हम चलते हैं डायरेक्ट फर्स्ट फ्लोर पे और मिलते हैं, तो आ जाइए। तो दोस्तों आ गए हैं आप, तो चलिए देख लेते हैं आपका फर्स्ट फ्लोर। ये देखिए स्टेयर्स आपको मिल रही है, ये आपको ले जाएंगे आपके टेरेस की तरफ। आ जाइए। एज it is आपका फर्स्ट फ्लोर बना हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा वॉलपेपर डिफरेंट आपको मिल रहा है, सेम डिजाइन मिल रही है, सीलिंग में भी देख पा रहे हैं सेम डिजाइन के साथ आपको मिल जाता है। इस तरफ जो आपका किचन है ये भी एज it is रहने वाला है, देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छा फ्रंट दिया गया है, कैबिनेट्स भी खूब सारे आपको इसमें मिल जाते हैं और फ्रीज के लिए भी काफ़ी अच्छा स्पेस रखा गया है। इजीली यहाँ पर इस घर में दो फैमिली शिफ्ट हो सकती है या फिर अपना रेंट के पर्पज से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर भी वॉलपेपर डिफरेंट यूज़ किया गया है, यहाँ पर सेम एज it is आपको वार्डरोब मिल रही है, बैकयार्ड रखा गया है, डे लाइट सनलाइट प्रॉपर यहाँ से आती रहेगी। तो दोस्तों देखा आपने, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ house रहने वाला है। एंड आपके house में मुझे सबसे अच्छा लगा आपके वॉलपेपर, वाकई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं कॉमन वॉशरूम आपको फिर से मिल जाता है, वाइड वॉश बेसिन एरिया रखा गया है, as it is L E D panel मिल जाता है। आ जाइए, ये बेडरूम आ जाता है आपका फोर्थ, और देख पा रहे हैं इसमें भी सेम वॉलपेपर लगवा कर दिया गया है, अटैच्ड वॉशरूम मिल जाता है, ए सी के लिए सेपरेट पॉइंट आपके house में आपको मिल जाते हैं। एंड ये जो स्पेस आप देख रहे हैं ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा। इसी के साथ अटैच्ड है आपकी बैल्कनी, वाइड बैल्कनी रहने वाली है। ऊपर देख सकते हैं प्रोफाइल लाइट्स का इसमें यूज़ किया गया है, आप चाहे तो इसे और भी डेकोरेट कर सकते हैं, सिटिंग अरेंजमेंट करके खूबसूरत सही से बना सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ कर चुके हैं हम अब अपने इस house का टूर। कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अब हम बात करेंगे इसके प्राइस की। प्राइस की बात करने से पहले एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज कराना चाहूँगी। साढ़े सोलह बाई चौंसठ के डायमेंशन के साथ एक सौ सत्रह गज में आपका ये house बना हुआ है, जो कि डबल स्टोरी रहने वाला है, जिसके प्राइस की हम बात करें पचासी लाख में आपको ये मिल जाता है। मेन रोड से ओनली तीन सौ मीटर की डिस्टेंस पे रहने वाला है। तो देखा, बहुत ही अच्छी बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज़ और कनेक्टिविटीज़ के साथ आपको ये house मिल रहा है। तो दोस्तों नंबर स्क्रीन पे बिलिंग कर रहे हैं, जल्दी से जाकर निशा को कॉल कर कर आ जाइए साइट विजिट के लिए। तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।